तो Godzilla x Kong New Empire release होने में अब सिर्फ दस ही दिन रह गए हैं, जिस टाइम पर हम इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहे हैं, जिसके कारण लेजेंडरी पिक्चर्स वाले इसका प्रमोशन जोरों शोर से कर रहे हैं नए नए टीवी स्पॉट्स और ट्रेलर्स को रिलीज करके। तो आज की इस वीडियो में हम आपको उन्हीं नए टीवी स्पॉट्स और ट्रेलर्स के बारे में बताएंगे, यानी कि उनका ब्रेकडाउन करेंगे। तो चलिए आगे बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। सो सबसे पहले हम देखते हैं कॉन्ग वाले सीन को, जहाँ पर कॉन्ग स्कार किंग से फाइट कर चुका है एंड अब उसकी फटी पड़ी है because उसने देख लिया शीमो को। एंड इस वाले सीन में धीरे धीरे आसपास की एरिया भी फ्रीज होने लगती है, जो कि शो करती है शीमो की आइस पावर्स को। एंड जस्ट उसके अगले ही सीन में हमें दिखता है शीमो का फर्स्ट लुक, जिसको कि स्कार किंग ने बंदी बनाकर रखा है। और अगर आप ये सोच रहे हो कि स्कार किंग शीमो जैसे पावरफुल टाइटन को कैसे बंदी बना सकता है, तो उसका राज पॉसिबली है ये क्रिस्टल जो कि स्कार किंग के वेपन पर लगा हुआ है, जिसका यूज करके नारंगी कॉन्ग दी फाउंडिंग टाइटन यानी कि शीमो को कंट्रोल कर सकता है। जिसके बाद अगला सीन है ये पिरामिड वाले सीन का एक्सटेंडेड वर्जन, जहाँ पर हम कॉन्ग को एक पोर्टल के थ्रू बाहर आते हुए देखते हैं। इस सीन में आप कॉन्ग के इन्फिनिटी गॉन्टलेट को भी क्लियरली देख सकते हो, जिसमें इन्फिनिटी गॉन्टलेट तो नहीं लगे हुए हैं बट ये छोटे छोटे लाइट्स लगे हुए हैं, जिसके मदद से कॉन्ग को अपनी लाइटनिंग वाली एबिलिटीज मिलेगी। एंड यस, कॉन्ग को इस गॉन्टलेट से उसकी लाइटनिंग वाली पावर्स मिलेगी, जिसको कि आप इस वाले सीन में क्लियरली देख भी सकते हो। फिर पिरामिड वाला सीन आगे कंटिन्यू होता है एंड इस सीन में आप कॉन्ग के हाइट का अंदाजा भी लगा सकते हो, क्योंकि पिरामिड्स का हाइट 137 मीटर्स होता है, वहीं कॉन्ग उससे थोड़ा सा छोटा है। तो कॉन्ग और बार्बी गॉडजिला का हाइट अराउंड 105 या फिर 110 मीटर होगा। फिर आगे इसी सीन में हम देखते हैं कॉन्ग को, जो कि अपने हाथ को ऊपर करके गॉडजिला के सामने सरेंडर कर देता है, बट गॉडजिला कहता है कि अरे ये तो एक ब्लैक, जिसके बाद गॉडजिला उसके ऊपर अटैक कर देता है, लेकिन आगे चलकर इन दोनों के बीच मेल मिलाव हो जाता है एंड ये दोनों फिर साथ में मिलकर चिल्लाते भी हैं। तो I think कि ये तब का सीन होगा जब कॉन्ग शिमो और स्कार किंग के हाथों पेला गया होगा एंड उसको ये समझ आ गया होगा कि वो अकेले इन दोनों को नहीं हरा सकता, तो वो the king of the monster Godzilla के पास गया होगा हेल्प मांगने। वैसे इस वाले सीन का एक थ्योरी भी है जिसके हिसाब से यहाँ पर गॉडजिला और कॉन्ग के अलावा मोथरा भी प्रेजेंट होगी, जिसको कि सीजीआई की मदद से ट्रेलर से रिमूव कर दिया गया है। इसके बाद वाले सीन में हम देखते हैं बार्बी गॉडजिला का एक पूरा सीक्वेंस, जहाँ पर वो बर्फ को तोड़कर बाहर आता है और अपनी बार्बी एटॉमिक ब्रेथ को यूज करता है। वैसे इस पूरे सीक्वेंस का जो बेस्ट पार्ट था वो था ये वाला सीन, जो कि बहुत ही ज़्यादा कूल लग रहा है। अगले सीन में हम देखते हैं गॉडजिला को ब्राजील में अंडर वाटर, जहां पर गॉडजिला प्रोबेबली फाइनल बैटल को फाइट करने के लिए जा रहा होगा। वैसे अगर आप इस वाले सीन को गौर से देखोगे तो यहाँ पर गॉडजिला की डॉर्सल स्पाइक्स पिंक कलर की है। अब ये इंटरेस्टिंग इसीलिए है क्योंकि इससे पहले गॉडजिला के डॉर्सल स्पाइक्स का कोई कलर नहीं था। उसकी डॉर्सल स्पाइक्स का कलर सिर्फ तभी चेंज होता था जब वो अपनी एटॉमिक ब्रेथ को चार्ज करता था, बट अभी हमेशा वो पिंक कलर की दिखती है। So this also shows that कि अभी गॉडजिला कितना ज्यादा पावरफुल और इवॉल्व हो चुका है। अगले सीन में हम देखते हैं शीमो वर्सेस गॉडजिला, जहां पर प्रोबेबली स्कार किंग ने शीमो को बोला होगा गॉडजिला के ऊपर अटैक करने के लिए। वैसे बोला तो नहीं ही होगा, इशारा किया होगा।
एंड शिमो वर्सेस गॉडजिला की इस फ्रेम में आप ये भी देख सकते हो कि शिमो की हाइट और वेट गॉडजिला के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा है और शायद शिमो भी विमल का सेवन करता है, क्योंकि देखो तो उसकी जुबा कितनी केसरिया है। अगले सीन में हम देखते हैं शू नामक मॉन्स्टर बच्चे को, जो कि कॉन्ग को अपना एरिया दिखा रहा है और यहीं पर वो कॉन्ग से हेल्प भी मांगेगा कि हमको स्कार किंग से बचा लो। इसके बाद हमें कॉन्ग का एक होलसम सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर वो शू को नहाते हुए देखकर काफ़ी ज़्यादा खुश हो रहा था। ओह, ये बहुत ही गलत साउंड कर रहा है कि कॉन्ग शू को नहाते हुए देखकर काफ़ी ज़्यादा खुश हो रहा था, तो आप कुछ गलत ना समझ लो, तो शू बस एक मॉन्स्टर बच्चा है। अगले सीन में हम देखते हैं गॉडजिला को फिर से आइस में, बट यहाँ पर वो पिंक नहीं बल्कि ब्लू एटॉमिक ब्रेथ का यूज़ कर रहा है। सो हो सकता है कि यहाँ पर गॉडजिला टाइटनस तियामुत के साथ फाइट करेगा। अब ये तियामुत कौन है? तो टाइटनस तियामुत पूरे मॉन्स्टरवर्स का बिगेस्ट मॉन्स्टर है, जिसने कि गॉडजिला डोमिनियन कॉमिक्स में गॉडजिला के साथ फाइट किया था और ये अंडर वाटर गॉडजिला को बराबरी की टक्कर भी देता है, but on the land Godzilla इसको ये दिखा देता है कि क्यों वो the king of the monster है। इसके बाद वाले सीन में हम देखते हैं स्कार किंग को कुत्ते की तरह पीटते हुए, जहाँ पर एक तरफ से कॉन्ग इसको मारता है तो दूसरी तरफ से गॉडजिला इसको अपने पुछड़ी से मारता है। तो शायद ये मूवी के फाइनल बैटल का एंडिंग होगा, जहाँ पर स्कार किंग ने शिमो का कंट्रोल खो दिया होगा, जिसके बाद गॉडजिला और कॉन्ग मिलकर इसकी ठुकाई करेंगे। वैसे अगर ऐसा कुछ होता है मूवी के अंदर तो यहाँ पर ये भी प्रूफ हो जाएगा कि स्कार किंग पावरफुल है, बट इतना भी नहीं कि वो गॉडजिला और कॉन्ग दोनों को एक साथ हरा पाए। अगले सीन में हम देखते हैं कॉन्ग को, जो कि कुछ बंदरों से बचकर भाग रहा है एंड यहाँ पर उसका ये हाथ भी डैमेज है। तो ये तब का सीन हो सकता है जब कॉन्ग स्कार किंग या शिमो के हाथों पेला गया होगा, जिसके बाद इसको जेल में डाल दिया गया, बट कॉन्ग वहां से जेल को तोड़कर भाग गया होगा, जिसके वजह से ये स्कार किंग के लौंडे लपंटर उसका पीछा कर रहे हैं। और ये एप्स ना ही कॉन्ग की स्पीसीज को बिलोंग करते हैं, because इनका हाथ काफी ज्यादा छोटा है और ये कॉन्ग के कंपैरिजन में बहुत ही पतले दुबले हैं, और ना ही ये स्कार किंग के स्पीसीज को बिलोंग करते हैं। तो अब ये कौन है, क्या है, क्यों है, ये तो मूवी आने के बाद ही पता चलेगा। अगला सीन है अपने पास सिला का, जो कि एक इजिप्शियन माइथोलॉजी की मॉन्स्टर है एंड ये देखने में एक स्पाइडर की तरह लगती है। वैसे सिला को हमने पहले भी किंग ऑफ द मॉन्स्टर्स में देख रखा है, जहाँ पर ये गॉडजिला को अपना अल्फा एक्सेप्ट करती है, बट इसके बावजूद यहाँ पर सिला गॉडजिला के साथ फाइट करेगी एंड अगेन गॉडजिला ये प्रूव कर देगा कि क्यों वो किंग ऑफ द मॉन्स्टर है सिला को डिफीट करके। और ये पूरा कोलोसियम वाला सीन जो आप देख रहे हो, ये भी एक पार्ट होगा सिला वर्सेस गॉडजिला के बैटल का, जहाँ पर गॉडजिला सिला को डिफीट करेगा एंड वहीं पर रेस्ट करने लग जाएगा। आगे अपने पास आखिरी सीन है ये वाला, जहाँ पर कॉन्ग लिटरली गॉडजिला को राइड कर रहा है। सो ये सीन भी होगा मूवी के फाइनल बैटल का, जहाँ पर एक तरफ से आएंगे गॉडजिला और कॉन्ग और दूसरी तरफ से आएंगे स्कार किंग और शीमो। वैसे अगर उधर से स्कार किंग भी शीमो के ऊपर बैठ कर आ गया एंड इधर से कॉन्ग गॉडजिला के ऊपर बैठ कर आ गया, तो ये फाइट देखने में मजा ही आ जाएगा।
तो अब हम आपको वो सारे नए सीन्स के बारे में बता चुके हैं, बट इस मूवी से रिलेटेड कुछ नए र्यूमर्स और थ्योरीज बाहर आई है जिसके हिसाब से मेका गॉडजिला अभी भी जिंदा है। आई मीन टेक्निकली तो वो मारा गया है, बट उसके बॉडी पार्ट्स को अभी भी रखा गया है जिसको कि गॉडजिला इस मूवी में डिस्ट्रॉय करेगा। एंड इसी की वजह से इस वाले सीन में आर्मी गॉडजिला के ऊपर अटैक करेगी ताकि वो मेका गॉडजिला के बचे कुछ हिस्से को डिस्ट्रॉय ना कर पाए। बट वो गॉडजिला है यार, तो वो वैसा कर ही देगा। आगे एक और थ्योरी के हिसाब से अब मॉन्स्टरवर्स में भी पैसिफिक रिम की तरह ये बड़े-बड़े मैन मेड मॉन्स्टर्स या फिर रोबोट्स एग्जिस्ट करेंगे, जिसको कि मूवी के पोस्ट या मिड क्रेडिट सीन में टीज किया जाएगा। वैसे अगर ऐसा कुछ हो जाता है तो बहुत ही मजा आने वाला है एंड ये मॉन्स्टरवर्स के यूनिवर्स के लिए भी काफी अच्छा होगा बिकॉज इससे उनका यूनिवर्स और भी ज्यादा डाइवर्स होगा, तो लोग सिर्फ गॉडजिला और कॉन्ग पर ही अटके हुए नहीं रहेंगे। वैसे ये सब तो बात की बात है, ये गलत भी हो सकता है या फिर सही भी हो सकता है, लेकिन जो भी हो वो सब कुछ तो मूवी आने के बाद पता चलिए ना जाएगा। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आ गया हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। एंड अगर आपको मॉन्स्टरवर्स पर ऐसे ही और वीडियोस देखना है जैसे कि Mecha Godzilla versus Iron Man, Kong versus Thor, Kong versus Hulk, Godzilla versus Avengers, Godzilla versus Superman, तो उन सारे वीडियोस का एक पूरा प्लेलिस्ट आपकी स्क्रीन पर आ रहा होगा, वो जरूर चेकआउट कीजिएगा। बाकी तब तक के लिए bye bye, tata and take care.